अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम motorphysiology का नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, Autonomic Nervous System. मोस्टली इस चैप्टर पे इतना फोकस नहीं किया जाता इस लेवल पे और बच्चे भी इसको थोड़ा मुश्किल या कंफ्यूजिंग समझ के छोड़ देते हैं, लेकिन आपने इसके कॉन्सेप्ट्स को बहुत बारीकी से समझना है, पढ़ना है, क्योंकि आगे फार्माकोलॉजी में ये बेसिक कॉन्सेप्ट आएंगे तो ही आप ड्रग्स के डिफरेंट एक्शंस को समझ सकेंगे। सो स्टार्ट लेते हैं। Autonomic Nervous System है क्या बच्चों? एज we know कि हमारे पास जो हमारा नर्वस सिस्टम है बॉडी का, उसमें दो पोर्शंस होते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। सेंट्रल में हमें पता है हमारे पास क्या आ जाता है, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड, जो कि हम सब कुछ पढ़ चुके हैं। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के आगे दो डिवीजन होती हैं, जिसमें हमारे पास होता है Autonomic Nervous System और सोमैटिक नर्वस सिस्टम। ठीक है, ये जो Autonomic Nervous System है ये हमारी विजरल एक्टिविटीज़ के साथ डील करता है। ठीक है, एक सबकॉन्शियस बिहेवियर के साथ, सबकॉन्शियस रिस्पॉन्स के साथ डील करता है। Autonomic Nervous System जो है ये पोर्शन है सेंट्रल नर्वस सिस्टम का, जो कि विजरल फंक्शंस के साथ डील करता है, जैसा कि जैसा कि हमारी बॉडी के आर्टीरियल प्रेशर को मेंटेन करना और उसके थ्रू हार्ट रेट को हार्ट रेट के साथ डील करना, फिर जीआईटी की मोर्टेलिटी के साथ, जीआईटी की सिक्रेशंस के साथ। उसके बाद ये इसकी एक स्पेशल डिवीजन होती है जो मैं अभी आपको बताऊंगी। उसके अलावा ये हमारे पास जो ब्लडर इम्पटिंग होती है उसके साथ डील करता है, स्वेट ग्लैंड्स के साथ, टेम्परेचर रेगुलेशन के साथ, यानी सारे जो ऑटोनॉमिक रिस्पॉन्सेज हैं, ऑटोनॉमिक फंक्शंस हैं हमारी बॉडी के जो सबकॉन्शियसली कंट्रोल हो रहे हैं, उनमें Autonomic Nervous System डील करता है। Autonomic Nervous System का एक करेक्टरिस्टिक्स ये है कि ये बहुत रैपिड होता है, इसकी इंटेंसिटी बहुत हाई होती है, यानी विद इन सेकेंड्स जो है ये चेंज कर सकता है। जैसे बुक में उसने मेंशन किया हुआ है कि तकरीबन थ्री से फाइव सेकेंड्स के अंदर ये क्या कर सकता है, हार्ट रेट को डबल कर सकता है, और टेन टू फिफ्टीन सेकेंड्स के अंदर ये हमारे आर्टीरियल प्रेशर को डबल भी कर सकता है और उसको डिक्रीज़ भी कर सकता है, यानी इसकी रैपिडिटी और इंटेंसिटी बहुत हाई है। अब ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है कि ये है क्या, हमारे नर्वस सिस्टम का ही पार्ट है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, और उसमें आता है ये हमारे पास Autonomic Nervous System. अब इस Autonomic Nervous System की एक्टिवेशन कैसे होती है, डिफरेंट सेंटर्स प्रेजेंट हैं लोअर ब्रेन के रीजन्स में, वो इस Autonomic Nervous System को एक्टिवेट करते हैं depending upon the condition of body. वो आपको डिवीजन से भी समझ आएगी, जैसा कि वो बता रहा है कि स्पाइनल कॉर्ड में बहुत सारे ऐसे सेंटर्स प्रेजेंट हैं जो Autonomic Nervous System को एक्टिवेट कर सकते हैं। ब्रेन स्टेम के लेवल पर बहुत सारे ऐसे सेंटर्स पड़े हुए हैं, और उसके अलावा हाइपोथैलेमस में है या फिर जो हमारा लिम्बिक कॉर्टेक्स है वो भी सिग्नल्स देता है इन सेंटर्स को, और इन टर्न ये इस Autonomic Nervous System को एक्टिवेट कर सकते हैं और कोई भी विजरल रिस्पॉन्स जनरेट करा सकते हैं। विजरल रिस्पॉन्स में अगर आपको याद हो जीआईटी में हमने पढ़ा था कि नॉर्मली तो जीआईटी के पास अपना नर्वस सिस्टम होता है जिसे हम बोलते हैं इंटेरिक नर्वस सिस्टम, ठीक है, लेकिन फिर भी उसमें सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक इनर्वेशन आ रही होती हैं। बहुत सारे रिफ्लेक्सेस, जैसे एक वेगो वेगल रिफ्लेक्स होता था तो वो जा रहा होता है ब्रेन स्टेम के लेवल पर, वहाँ से हमारे पास जो वेगस इसी की ही आ, मतलब पैरासिम्पैथेटिक डिवीजन में ही आती है, वहाँ से वेगस को एक्टिव कर रहा था और वेगस आके दोबारा यहाँ पे इस रिफ्लेक्स को मतलब इनिशिएट कर रही थी, एक्टिविटी को इन्हांस कर रही थी या कम कर रही थी। तो बहुत सारे विजरल रिफ्लेक्सेस यानी कि जो डिफरेंट विजरा से स्टार्ट होते हैं वो जाते हैं Autonomic Nervous System से इफरेंट्स लेते हैं और हमारे पास वो रिफ्लेक्सेस जो हैं वो सबकॉन्शियसली कंट्रोल हो रहे होते हैं। अगर हम Autonomic Nervous System की डिवीजन्स की बात करें तो दो डिवीजन्स बच्चों में याद रहती हैं, लेकिन इसकी तीन मेन डिवीजन्स हैं जो आपने याद रखनी है। सबसे पहले हमारे पास इसमें आ जाती है सिंपैथेटिक डिवीजन, ठीक है, जो भी ये रिस्पॉन्स जनरेट करेगा, इसको एक्टिवेट तो कर दिया, अब इसने रिस्पॉन्स भी तो जनरेट करना है ना, तो जो इसने रिस्पॉन्स जनरेट करना है ये तीन डिवीजन्स के थ्रू करता है। या तो हमारे पास इसकी होती है सिंपैथेटिक डिवीजन जो तब एक्टिव होती है जब कोई भी स्ट्रेस कंडीशन हो, जैसा कि फाइट या फ्लाइट की सिचुएशन हो, ठीक है, जब हम स्ट्रेसफुल होते हैं, हमने लड़ना होता है या भागना होता है, डिपेंडिंग अपॉन अगला बंदा, अगर अगला बंदा हमसे छोटा है तो ज़ाहिर हम लड़ने को प्रेफर करेंगे, या आगे कोई जानवर है और अगर वो बड़ा है तो हम भागने को प्रेफर करेंगे। तो उस स्ट्रेसफुल कंडीशन में Autonomic Nervous System एक्टिव हो जाता है, ठीक है। और Autonomic Nervous System की कौन सी ब्रांच डोमिनेट करती है, सिंपैथेटिक, और हम भाग जाते हैं या लड़ते हैं। उसके अलावा इसके इफरेंट जो है वो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम या पैरासिम्पैथेटिक डिवीजन के थ्रू भी आते हैं और पैरासिम्पैथेटिक रेस्ट और डाइजेस्ट की सीन में एक्टिव हुआ हुआ होता है। जब हम रेस्टिंग स्टेट में हैं, हमने खाना खाया, डाइजेशन करनी है, उस टाइम पैरासिम्पैथेटिक एक्टिव होता है, क्योंकि पैरासिम्पैथेटिक का जो सप्लाई होती है जीआईटी को वो ये होती है कि जीआईटी की मोर्टेलिटी को इन्हांस करता है और डाइजेशन में हमें हेल्प करता है। तीसरी इसकी जो ब्रांच होती है वो होती है एंटेरिक नर्वस सिस्टम। ये जो दोनों डिवीजन्स हैं ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड में भी हम देखेंगे। लेकिन जो एंटेरिक नर्वस सिस्टम होता है ये सारे का सारा जीआईटी वॉल में पड़ा हुआ होता है, गट म्यूकोजा में, और वहाँ पे हमारी जीआईटी की सिक्रेशन को, मोर्टेलिटी को, इन सारी चीज़ों को डील कर रहा होता है, तो इसको हम मोस्टली भूल जाते हैं। अब हम चलते हैं इन दो डिवीजन्स के ऊपर, इनका हमने अनाटमी पढ़नी है और उन पर फोकस करना है। यहाँ तक ये बात है कि जो Autonomic Nervous System है ये नर्वस सिस्टम का पोर्शन है जो विजरल फंक्शंस को कंट्रोल करता है और इन सारे फंक्शंस को इन्हांस भी कर सकता है, इनहिबिट भी कर सकता है। इसका इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ये है कि इसकी रैपिडिटी, इंटेंसिटी बहुत हाई होती है, विद इन सेकेंड ये अपना इफेक्ट जनरेट कर सकता है। फिर ऑर्गेनाइजेशन में आपने देखा कि इसको कौन सी चीज़ें एक्टिवेट कर सकती हैं, ये विजरल रिफ्लेक्सेस के साथ किस तरह से इन्वॉल्व होता है। कि एग्जाम्पल मैंने आपको दिया वेगो वेगल रिफ्लेक्स या इंटेरोगेस्ट्रिक रिफ्लेक्सेस हमने पढ़े थे, उनमें किस तरह ये हमारी जीआईटी की या ब्लड प्रेशर जो जितनी भी एबिलिटीज़ होती है उनको थ्रू रिफ्लेक्सेस जनरेट करता है। जब ये सेंटर्स इसको एक्टिवेट करते हैं ना, कोई भी स्ट्रेसफुल कंडीशन है किसी भी रीज़न की वजह से जब ये एक्टिवेट होता है इन सेंटर्स की वजह से, तो इसके आगे तीन डिवीजन्स हैं जो काम करेंगी। या तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम डोमिनेट करेगा और वो काम करेगा fight and flight stressful condition में, रेस्टिंग में पैरासिम्पैथेटिक डोमिनेंट होती है और वही काम कर रही होती है, और जीआईटी में जब हम खाना खा रहे हैं और हमारे पास वो पेरिस्टाल्टिक वेव्स जनरेट हो रही होती हैं तो उस टाइम हमारे पास इंटेरोगैस्ट्रिक नर्वस सिस्टम काम करता है।